नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अनुशकार आये और आप देख रहे हैं नियूज हल चल इंडिया आए बढ़ते हैं आज की खास ख़बर की और सरगॉन जिले में कुरोना पॉजरिव मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है ऐसे में गाइडलाइन्स उलंगन करने वालों के लिए पुलिस ने एक धर्मिशाला को अस्थाई जेल बना दिया है पतादे की कुरोना के बढ़ते आंकरों के बाद जिले में शुक्रवार रातरी आठ बजे से सोमवार सुबह छे बजे तक संपूर ने लॉकडाउन खोशित किया गया है वहीजारी आदेश ने रंग पंश्मी को पूरी तरह फीका कर दिया साथ ही बिना मास्क बहार निकलने वालों को अस्थाई जेल भीजा के हैं इस दोनान थाना प्रपारी प्रकाश वासकले ने बताया कि आदेश का उलंगन करने पर अस्थाई जेल जाना पड़ेगा आज रंग पंश्मी को देखते हुए निर्देश दी साधन कर प्रकाश वे हैं कि सभी लोग पुली ने घर में मना है जीवार के साथ मना है कहीं भी कोई सारुजरी दूप से या गेर दूप में मना है आज इसी पंशनी वहस्ता में हमारे सभी जग फिक्स कॉइंट लगे हुए है साथ ही हमने एक अस्ताई जेल भी बना रखी है इसमें जो भी एक प्रचॉलिस को लगन कर रहा है या जो अब्रदम कर रहा है मास में लगा रहा है और यहां पर दूसर रिस्टेसिंग का पालन कराते हुए उनको लखा हुआ है और यह कारवाई लगातार चलती रहेगी आगे लिए अब ही तो एक जगे बनाई है हम लोगों ने और अगर जबत पड़ेगी तो और जगे बनाएंगे